लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें एक दफा का जिक्र है एक कर्णल साहब थे जहां यही हैं वो कर्णल साहब लेकिन वो तो एक गए गुजरे जमाने की बात है जब हिंदुस्तान में अंग्रेजों की हकूमत थी अंग्रेज चले गए कर्णल साहब ने फौज छोड़ दी लेकिन फौजदारी नहीं छोड़ी लोग अब उन्हें राय साहब कहकर बुलाते हैं राय साहब एपी रॉय एक बहुत बड़ी हवेली में रहते हैं अपनी बेहन सती देवी के साथ राय साहब का एक लड़का था नीलेश जिद्धी तो बाप ही की तरह था लेकिन शौक उनसे बिलकुल अलग थे वो संगीतकार बनना चाहता था और राय साहब ये नहीं चाहते थे उसने अपनी मर्जी से शादी कर ली सुजाता से वही हुआ जो होता आया है नीलेश और सुजाता बड़ी खरीबी के हालत में जिन्दगी से लड़ते लड़ते हार गए दोनों गुजर गए और अपने पांच बच्चों को बेसाहरा छोड़ गए रमा, अजे, विजे, मीता और संजु सत्रा साल बाद राय साहर निलेश के बच्चों को लेकर अपनी हवेली में लोटे और लिखाने पढ़ाने की कोशिश की लेकिन ये बच्चे भी अपने पिता और दादा ही की तरह जिद्दी निकले कितने ही मास्टर रखे गए लेकिन इनोंने किसी को ठीकने नहीं दिया कोई महीना, कोई हाफता, कोई दस दिन, कोई तंगा कर छोड़ गया और कोई नहीं, ये नहीं गए, ये अभी तक बढाते हैं इन बच्चों को आप ही को बोल रहे है मैंने के किया जो आप हुझे मार रहे है अभी तो तुमने कुछ किया ही नहीं बेटा तब ये हाल है सोचो, अगर कुछ करोगे तो हम क्या हाल कर देंगו मैंने बहुत तारीब सुनी है तुम लोगों की एक एक को ना सिधा कर गिया तो कहना ख़़ हो जाओ खराता हुँ खरे हो खराताहँ ना खरे खरे जाओ खराता हुआ ज़ोज़े खर्फka लेश्न याक करो जब तक मैं छोटे दोन को लेश्न याक कराता हुँ चोब ज़म percentage Kt for करना है करना Nvidia क्या। करना है। मास्टर्य जी करना है। आफो, क्या करना है। क्या करना हैraw। कर लिया। क्या। क्या। हते है। । कर isto, कर दो चुट हुआ कर दो यद दो पहुआ सह ज हुआ। करे भजू हुआ सraf款 पहुआ हुआ घ्ङिःहुगई। फियुफटिएू हुईboy हुई हुई अ… अ… subjective अजएटि हुई यजए इजए AUओ मेसी अप Robin आर लो 45S D discs प्सुछ मुछ ॹ औल, मुछ प्सुछ प्सुछ मुछ म exempl恭 अभ में? में? हमें? में? क्या हुआ मास्तर भीको पता निये उजूर साथ वो तो भूत-भूत कहके बार गए ये देखो भया किसने किया है ये किसकी शरारत है और किसकी हो सकती है वो ही जिने सिखाने समझाने के लिए रोज नए-नए मास्टर रखे जाते हैं कोई पहली बार है भीया चलो सबको बलाओ जल्दी बार अजय विजय मीता संजू अरे ज्यादा ढोंग करने के जरूत नहीं है चलो हुजूर साब बुला रहे है अच्छा रह उठो तुम्हा ऐसे नहीं उठो चलो चलो उठ जा सब लोग अरे उठो तुम लोग देदे देदे हुजूर साब आपको बार बुला रहा है जल्दी आओ मेरी समझ भी ये नहीं आता कि आप क्यों इनके पीछे पड़े हुए हैं आप पे तो कुछ कम जिद्दी नहीं है भाया नहीं पड़ते ना पड़े आपकी बला से आप जाए सोजाए भाया इनकी खबर मैं लेती हूँ जल्दी जल्दी आओ खड़े हो जाओ रमा मा है चलो इदार आओ तुम भी असल कप्तान तु तुम ही हो तुम्हारी मर्जी के बगार थोड़ा ही होता है कुछ सच सच बताओ किसने ये हरकत की है किसने कच्छवे के पीट पर मुंबत्ती जलाई साफ साफ जवाब दो किसकी ये हरकत है वन्हा सारी रात यहीं खड़ा रखुनी नहीं बताते हैं ठीक है तु खड़े रहो इसी तरह नारा है तुम यहीं खड़े रहो और देखते रहो कि इन में से कोई बैठने की कोशिश ना करे यह अच्छा लेकर सारी रात है हां सारी रात यह सब इसी तरह खड़े रहेंगे और मैं भी हां तुम भी बत मासी पोचकी और मार पले धूल बजाने वाले पर करेंगे रात है करेंगे रात है करेंगे युम हुआ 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 है मंगल पर शनी की छाया है इसलिए बुद्ध का लगन कारे सिद्ध नहीं करता प्रंतु राहु के घर में ब्रस्तपती का परवेश कारे सिद्ध कर दिया आपने तो पूरा हफ्ता उल्टा सिद्धा कर दिया मंगल के बाद शनी और शनी के बाद बुद्ध आप सीधे सीधे सोमवार्थ से चुरू कीजी ना यार तु भी मदाग छोड़ और जो पंड़ी कहते हैं सुन पंड़ी आभी कमाल कर रहे हैं सीधी साधी सरल हिंदी में बताइए कि आज भी से नोकरी मिलेगी या नहीं आप तो ऐसे लगते हाथ नहीं कलंडर पड़ रहे हैं सेकंड ट्रैक! वह क्या होता है? सहीं मालों! यार लोग जिसे मन के आवास कहते है जब चुप हो या बोल रहे हो अंदर एक आवास चलती रहती है ना, नि उसे सेकंड ट्रैक कहता हूँ लेकिन फर्द सिर्फिर मेरा सेकन्ड टrack मुझसे भी पूचा बोलता है तो ये आपका जो सेकन्ट टrack है, वो क्या कह रहा है? कह रहा है कि ये नोकरी मुझे नहीं मिलने वाली है नहीं मिलने वाली? क्यो? इसलिए कि पंड़ जी ना मेरा यहाथ छोड़ेंगे ना मैं इंटर्विव पर जाऊंगे ना यह नौकरी मुझी मिलेगी नौकरी तुम्हारे भाग्य में नहीं बच्चा, तुम्हारी हस्त रेखा सीधा वेवपार की दिशा में जाती है मंगल से बुद्ध मिलने की संभावना है तुम्हारा शुक्र जब शनी के प्रभाव से बाहर आएगा तो तुम्हें बहुत बड़ा राजपाट मिलेगा महराज जी समझे, यहां देड़ दोसों की नौकरे नहीं मिलती और आप राजपाट की बात कर रहे है आप अमित का हाथ देखिये, मा चली चलिये पंड़ली, मेरा हाथ देखिए क्या है की बनह अंग्रेजे कोई नावे है यह वास्ते ऐसो आदमी चाहिए, जो हम बता दें, वे हम अंग्रेजी मा लिखदे हैं पर जो हम बतायों सिर्मा閃 गा जो भाई पहरे हमारे पास काम कर रहे हैं, वो बहुत पुराने हो गए हैं, पर क्या है कि अब बुठे हो गए हैं, ठीक से देखने को भी नहीं सकें, एक चित्थी को ददस बार टाइप करना पड़े हैं, वैसे काम दोचांग घंटे ज्यादा कोई ना, हैं जी, रोज की दस आपना चित्थियां लिखनी पड़े हैं, और मीना में एक बार सारी सारी बिल टाइप करके भीजने पड़े हैं, हैं जी, समझ गे ना, पीराचन जी, पीराचन जी, बाबो जी को अंदर जागे सारा काम संझा जो, जाओ जी, आप इनके साद चिले जाओ, हैं जी, हां जी, हुआ जी, पाचल मैं, प्रीक बेटियो, जी, चुक्रा फ्रियु हाँ, जी, मैं शुक्री, उसुक्रा था जी, खालए हं, हां तो रूसकी जो चिछी आती है, वो इस left tray में रख देता हू항 और जनके जवाब नहीं देने होती वो इस right tray में रख देता हूँ कुछ नहीं जरा काम सिस्टमाइटिक हो जाता है और जनके जवाब देने हैं न उनकी जवाब देने हैं उनकी कबी वो जो फाइले Damn इनमें लगा देना हर साल की अलग-अलग फाइल है मैंने बहुत सम्हाल कर रखी हुई आपको किसी पिसम की तकलिफ नहीं होगी और ये अलमारी है ना ये मैंने खुद आउडर दे कर बनाई थे सेर जी ने हमें कुछ भी नहीं कहा बहुत अच्छे आदमी है बहुत ख्याल लखा है हमारा उन्होंने आप कबसे काम कर रहे हैं मैं पिछले महीने पूरे 22 बरस हो गए बैसे अगर किसी चीज की जुरूरत पड़ती है तो फॉरन सेर जी से मांग लेते हैं कभी ना नहीं कहा सेर जी ने हमारे बेटे की शादी पर सेर जी ने लोने लोने तिया है ऐसी दिया तिया आएStar जी झाढ़ दिन नमक कहा है अब बूड़े हो गये है ना काम पूरा नहीं कर पाते बेटा मुकसान भी तो होता है ना सेर जी वैसे हमने उनी खुदी जी हम उनी से कहनी ना सेर जी में निकाला नहीं अच्छा किया, लेकिन इसका फायदा क्या हूँ? नौकरी तो दोनों के हाथ से गई ना और फिर वो बुड़्डा थोड़ी बहां रहने वाला है आज नहीं तो कल तो सेट उसे निकाली देगा निकाल दे यार जी नहीं माना मैं चला है अरे हां तेरे मामा के यहां से पोस्काड आया है कुछ माकान के बारे में है और कुई नौकरी है क्या ख्याल है तेरा तेरा क्या ख्याल है मेरा ख्यान है रवी तु फिला ले नौकरी कर ले रही वो दिक्षत की बात मुझे पूरी उमीद है कि पांच-छे महीने में तुझे वो नौकरी मिल जाएगी और फिर मैं यही हूँ तुझे ख़ब कर दूँगा तु गाउं जा रहा है वहां काम भी कर लेना और वो तेरे मकान का सिंसला है उसे भी निपट लेना एक love letter और आया वो क्या कहा है सदा notice दस दिन के अंदर-अंदर किराया भिजवा दीजे वरना यह lodge खाली कर दीजे तेरी साला यह भी कोई जिन्दगी है मैं जाता हूं घर यह वहां से पैसे भीजवा दूँगा चलते चलो बेटा किसी रास्ते से कोई न कोई रास्ता से निकलाएगा क्या मुसाफिर हु यारो ना घर है ना थिकाना मुसाफिर हु यारो ना घर है ना थिकाना मुझे चलते जाना है बस चलते जाना मुसाफिर हु यारो ना घर है ना थिकाना मुझे चलते जाना है बस चलते जाना एक राह रुक गई तो और जुण गई मैं मुड़ा तो साथ साथ राह मुड़ गई एक राह रुक गई तो और जुण गई मैं मुड़ा तो साथ साथ राह मुड़ गई हवा के परों पर मेरा आशियाना मुसाफिर हु यारो ना घर है ना ठिकाना मुझे चलते जाना है बस चलते जाना इनने हाथ ठाम कर इधर बिखा लिया रात ने इशारे से उधर बुला लिया दिनने हाथ ठाम कर इधर बिखा लिया रात ने इशारे से उधर बुला लिया खुबह से शाम से मेरा दोस्ताना मुझे चलते जाना है बस चलते जाना मुझे चलते जाना मुझे चलते जाना है बस चलते जाना है जाना से अचके है बस्ते से से जाना का इसमा का है जाना थेजि़ाँ चलते जाना ख्यार जाना मुझे जाना साअके है ए ए अद्धीग जिरा सन पाले जिरा गरिर तो एदी दफ जिरा य्देख जिया। आजे सुनते हो THAT है ए लगादे पीजे वंचा रख जिर अपक्ते शुन नरे य। है कि अमीज़ करिया चीलण करने लगते हैं था है क्वे थै कुछान में वंगर आया है पहले मामा जी शेयर में नोकरी की मारा मारी से फुरसती कहां मिलती है तुने बीच में लिखा तो था किसी मुठर कार खाने में काम कर रहा है जी हां मामी जी, लेकिन कमबक ऐसी अर्ताल पड़ी की नोकरी से भी गए, ये बुरा किया, अच्छा मैं आती हूँ, अर्ताल पर्ताल से क्या ले ना तुमें, ये राज नीती के चकर तो बाद दो किसम के लोगों को रास आते हैं, एक तो वो जिनके घर खाने पीने की फिकर और दूसरे वो जिनके घर खाने पीने को कुछ ना हूँ, अच्छा अब ये बताओ, वो दूसरा काम बना के नहीं अभी, जी नहीं मामा जी, लेकिन उमीद है कि छे, आट मैने तक नोकरी अच्छी कोई मिल जाएगी, ठीक है, जब तक ये काम भी देख लो, रुपैय पैस आट से मारा जाए, ले बैटा, वाना ही जाना, खाबरदार को इसको हवेली में ले गए तो ठीक नहीं होगा, क्यों, क्या राय साब के पोदे पोदे इसने खतरनाग हैं, अरे खतरनाग का बैटा, मरे राच्छा सा यम्दू था यम्दू था यम्दू पता नहीं भी, घर क्या क्या सुनती रहती हैं, अरे मैं ठीक सुनती हूं तो माई तरह बहरी नहीं हूं, क्या कहा, चांची के माने मुझे सब कुछ बताया है, लेकिन उन्होंने किया क्या है, अरे क्या बताओं बेटा, वहां तो दर्जनों मास्टर आय और बदल गया, कोई ठीकता ही नहीं, एक दिल्ली से मास्टर बुलाया था, उस हातान के बचों ने उसके बिस्तर पर रात को इतना बढ़ा सुआप ते, अजी कोई नाब तो बात किया खरो जी, साफ वहां पनी जी, केंच हुआ था, केंच हुआ था, लो केंच हुआ था, और तुम नहीं खाते थे, एक बनारत स काफी इंटरेस्टिंग लगता है, रवी बेटा देख, अपनी मामी की बास सुनके, अगर तेरा जी न माने तो ना लेना काम, अगर एक बार चलके राय साब से मिल तो लो, क्या भरोसा, अगर तुम अच्छे लगो, तो अपने बैपार में ही साथ रख ले, तुम्हारी हस् तुम्हारा शुक्र जब शनी के प्रभाव से बाहर आएगा तो तुम्हें बहुत बड़ा राजपाट मिलेगा, खाम खार डरा दिया जी बच्चे को आते ही, अर रवी क्या कम बदमाच था बच्पन में, भूल गहीं जब तुम्हारी चोटी से मेंड़क बांध दिया था और तुम्हें से खार बांध यह लिए सतिरिया था। यह मैंने पटाइ बीकाती को खीजरि पटा जाँ एख तशयलनाज़। कि नमस्टे पंडे जी, कि नमस्टे नमस्टे, नमस्टे राएशाब नेचे उतराएं? hebben जी करो घं़ है, यह जूते की आवाज में हुआ मैं आ सकता हूं जी अंदर आये पंड़त जी यह है जी रवीर आय साब मेरा बहन जा मैंने कहा था ना उदिन चिठी मिलते ही आगे बैठो कितना पढ़े हो जी बी यह किया है एमें करना चाहता था क्या चाहते थे यह नहीं पूछा पढ़े कितना हो जी बी यह दद तेरे के इसने तो छूटते ही धर लिया किस सब्जेक्ट में बी यह किया है एकनॉमिक्स में किया था क्यों किया था क्यों मैंने नहीं पूछा बिना पूछे जो आदमी कारण बताए वो अक्सर छूट बोलता है यह साला तो राक्षत है खौने को ताड़ता शहर में क्या करते थे? कुछ नहीं गुजर कैसे चलती थी? आजकल नहीं चलती थी इससे पहले क्या करते थे? टूइशन्स पढ़ाता था कौन सी गिलास की? पहली से दस्वी तक कितना कमा लेते थे? गुजर के लिए काफी था तुम्हारे विद्ध्यारती तुमसे डरते थे? जी नहीं तो? प्यार करते थे बच्चे अगर गुंडे हो तो? बच्चे गुंडे नहीं होते राज साब शरारती हो सकते हैं बदमाश हो सकते हैं कि अगर बदमाश हो तो उन्हें ठीक कर सकते हो कोशिच कर सकता हूं तरकर भागोगे तो नहीं बगर बताए नहीं बागोंगो इतना कह सकता हूं अगर तुम्हे इस अवेली में जगा मिले तो रह सकोगे जी हां वो मामा जी तो मुझे बताई चुके है करो मामा जी ना ये भी बता दिया होगा कि यहां का डिस्प्लिन जरा सकत ऐ यहां के काईदे कानून मान का रह सकोगे काईदे कानून तो यह के मौलुम नहीं तो दो यहां के मौलूम नहीं कैसे कह सकता हूं के रह सकूंगों य Straw 1 ज़ क्या पिएंगे आप लोग चाय शर्बत ने बस अब चलें काम ने कुछ चलो रख पंदर जी आप एक मिनुट है लिए भार में जाए नो कोई ऐसे ही कान करता है लोग सूथ तो सूथ यहां तो चली भी बोले है मैं तो फूल के चार गुना हो गया जब राय साब ने का कि ऐसा कोई मास्तर तो आइसे पहने उन्हों देखा ही नहीं फॉरन तंखा पकी कर दी खाना पीना रहना सेना खब अलग से पहरे तो मैं घबर आई गया लेकिन रभी ने भी वह फट फट जवाब दीए कि मदा आ गया हाँ हाँ बड़ा सुख मिल जाएगा तुमें रभी कुरा अच्छत बच्चों के पास भेज के अगर इसे कुछ हो गया तो फिर देख लेना उफो तुम तो ऐसी बात कर रही हो जैसे लाम पे भेज रहा हूं मैं इसे लाम पर नहीं तो और क्या लाम पर तुद सिपायों के हाथ में दम पूक रहती है इसे का देकर भेज रहा हूं मामी जी आप इतना घबरा क्यों देंगे आखिर वो बच्चे ही तो है क्या कर लेंगे और फिर कोई बच्चें दरकर उने पराना छोड़ते यह तो अच्छी बात नहीं है ख्यार देखते हैं कौन ज्यादा पाजी ह वो के मैं अगर वो लग बंदर है तो मैं भी अरे जूते को क्या हो गया तुमारे अरे हां यह क्या हुआ रहे जी वो कोईला गिर गिर गया थो उतना ही दुसा काड़ फेंग दिया तो फिर पहनने की क्या जरूरती दूसरा ले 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 ते तुम चलो मेर साथ कल जूते आईये मास्टर जी क्या सकते है दुमारे हाे तुमारे टो मेंगा थ'ी कर दो दो प्रॉजजिए कर दो बहीं है कहिए क्या चाहिए कुछ नहीं यहीं देख रहा था कि कौन कहा रहता है आइंदा किसी की कमरे में आने से पहले दर्वाजा खटखटा लिया कीजी यह भी कोई जहांसे की रानी लगती है I'm sorry, आइंदा ख्यार रखूँ मासर जी आपको मास्तर जी आते ही चित तो गया आत्माओं तो बराबरा कही लगी तुनी आपको नहीं, कुछ नहीं जे सब इनी कनीत वन्यों की सरारत है माभी जाकर बीबी जी को बोलता हूँ ऐसी चमली उदेलेंगे अंटर से की नान याल आदावेगी अरे, सुन-सुन किसी से कुछ कहने की ज़रूरत नहीं नहीं, मास्तर जी अभी इसे कान खीच कर रखो नहीं तो मुझ से मूच्छें भी उखाल के ले जामेंगे क्या? गल्ती होगी मास्तर जी जबान में अड़ी भी तो नहीं दी बगवान ने पटाक से सटक जावे है नाम क्या तुमारा? मेरा नाम नारायन जी मेरे बाप का नाम बाप की ज़रूरत नहीं चलो जाओं दो बाप की क्या ज़रूरत है? बेफिज उगली यहां कितने साल से काम कर गया? जब मैं छोदा बरस का था तभी से उजूर साब की खिंदमत में हो लो! मैं तो भूली गया उजूर साब ने याद कर आपको नीचे दिवान खाने मा तुम चलो मैं आता हूं जी अंदर रासता हूं आओ बैटो तैयार हुजा बेटा वो तो बच्चे थे ये तो उनके भी बाप का बाप है खामखाई जोखली में सर दे दिया कमरा देख लिया अपना? जी ठीक है? जी हां बहुत अच्छा किसी चीज की जुरुवत हो तो नाराइन से कह देना जी मैंने इसलिए बुलाया है कि तुम्हे एक बार तुम्हारे विद्यार्चियों से मिला दूँ यहां तो कुनबे का कुनबा ही बिगड़ा हुआ है रमा कहां है? रमा कहां है? रमा सबसे बड़ी है मैट्रिक में पढ़ रही थी जब जब पढ़ाई छूट गई यह अजे पांचमी या छटी क्लास में पढ़ता था स्कूल में मास्टर से लड़कर भाग आया और पढ़ाई छोड़ दी माँ बाप में से किसी ने फिर स्कूल भेजने की कोशिश नहीं की इन से छोटा विजय मुन्नी मीता नाम है इसका और वो है संजय यह लोग तो एक सिरे से गये नहीं स्कूल थोड़ा बहुत पिछले एक साल में जो एक दरजन मास्टर इमें सिखा सके सिखा गये बाकी अब तुम पर है जब तक रहो जितना सिखा सको भाया यह देखा आपने यह क्या है यह कुरसी की टांग है जो मास्टर जी के कमरे में रखी वी थी इन शैतानों ने तोड कर रख दी सुना है मास्टर जी कुरसी पर बैठा और गिर पड़े जी गिर रहा तो नहीं क्यों के बैठा ही नहीं क्यों बहाना कर रहें मास्टर जी अपने माथे की तरफ देखिए, जहां चोट लगी हमाँ जखम हो गया है ये, ये तो तांगे से उतरते हुए उसकी कमानी लग गई थी सवती तुम जाओ, और बहस ना करो तुम लोग भी जाओ, अपनी कापियां और किताबें तयार रखना कल से ये नए मास्टर जी तुम्हे बढ़ाएंगे, जाओ मास्टे अच्छा तो, मैं भी चलू रहा है साब तुम्हारे मामा ने कुछ बताया तुम्हें, ये बच्चे कौन है जी आँ, बता रहे थे कि ये आपके बेटे निले श्राय के बच्चे हैं और किन हालात में लाए गए हैं, ये भी बताया उन्होंने फिर तुम्हे कुछ और बताने की जरूरत नहीं लेकिन इतना बता देना चाहता हूं कि इनकी भोली-भाली सूर्तों पर मत जाना सबके सब एक नंबर के एक पर हैं कि वास्ता पड़ेगा तो यही समझोगे कि चिडिया खर से कुछ जानवर लाकत बांदियें मैंने अपने खर में किसी में इनसान बनने के आफार नदर नहीं आते बहुत वरीबी में पले हैं जानता हूं लेकिन रहने सैने की तमीज और तैजीब खरीदनी तो नहीं पड़ती माबाप से ना मिले तो इनसान पास पड़ो से सीख लेता है लेकिन ऐसे लगता है जैसे इन बच्छों ने कुछ ना सीखने की कसम खानी हो एक ही बात अच्छी है इन बच्चों में और वो यह कि इतफात बहुत है एक को सजा दो बादी सब भूख अड़काल कर देते हैं आलांके रमा इन सब में बढ़ी है लेकिन बला की जित्ती जगडालू गुस्सा तो ऐसे जैसे हर वक नाट पे बैठा रहता हूं सत्ती को तो वह एक आँख बरदाश्ट नहीं कर सकती और मुझे वो और मुझे वो अपने बेटे का थ्यारा समझती है समझती है कि मैंने जान भूज कर निलेश की ख़बर नहीं ली आलांके मैंने सक तरह साल इंतजार किया कि शायद कभी वो एक बार रवी पता नहीं मुझे ये क्यों उम्मीद है कि तुम इन बच्चों को सुधार सकोगे आज तक किसी मास्टर ने ये नहीं किया कि इनकी तरफदारी की हो कुर्सी से गिरा हो और कह दे कि थांगे से चोट लगी है रवी इससे बड़ा और कोई ऐसान मुझ पर नहीं होगा अगर तुम इन बच्चों को इनसान बना सको राय साब मैं अपनी पूरी कोशिच करूँगा इने पढ़ाने की समझाने की बच्चे समझदार लगते हैं जहीन लगते हैं सिर्व ये के जिद्धी है कहीं ये जिद अगर सही रास्ते पर आ गई तो कल इन बच्चों पर आप से ज़्यादा फक्र करने वाला कोई नहीं होगा आप इन बच्चों के और चिंता मत कीजिए इनको मुझ पर छोड़ देजिए मुझे उमीद है कि मैं मैंने संबाल सकूंगा तो मैं चलो अपने काम की तईयरी करो अजी क्या हुआ मास्टर जी? अरे क्या कर रहें आप? जानते नहीं हसना मना तनका कट जाएगी तनका कट जाएगी? मेरे तो हर मैने 10-15 रूप कट जाते है इसलिए जब हजी आती है तो जंगल के तरफ बाग लेता हूँ पगडा कहीं क्या जब हसना हो ना दिल खुलकर हस लेना तंका मैं देजियर करूँगा यह कौन इतनी जोर से हंसरा था? मास्टर जी, वो तो मुझको भी हंसने को बोले मैं तो बाग लिया ड्राइंग तो अच्छी करते हैं आप लोग लेकिन एक चीज़ इसमें ज्यादा होगी इसकी हमें जरूरत नहीं पड़ेगी अच्छा तो अपनी अपनी कापियों और किताबें होंगी आपके पड़े ऐसे कीजे अपनी अपनी कापियों और किताबें बंग कर देशे नहीं पढ़ाएंगे और नहीं आप लोग पढ़ेंगे हम लोग बैटकर गप्र मालेंगे, क्यों? अच्छा जडिये, पहले हम सबके नाम याद कर ले आपका नाम अजय, आपका विजय, आपका मीता, और आपका संजय है न, ठीक बताया नामने क्यों? जवाब दीजीए वो तो बुद्डे ने पताया था आपको छे छे मेता छे, ऐसे नहीं बुलाते होने बुद्ड़ तो है, उसके मूचे भी सफेद है जी जी संजय बाबा, जानते हैं वो आपके क्या लगते हैं? बताये वो आपके क्या लगते हैं? अजय, आप जानते हैं वो कौन है? हमारे बाप का बाप है ठीक बिल्कुल थे विजय आप अपने बाप को बाप कह कर बलाते थे? नहीं, बाबुजी और आपके बाबुजी अपने बाप को क्या कह कर बलाते होंगे? बाबुजी यानि आपके बाबुजी के बाबुजी आपके क्या लगे? दादाजी अब अगर दोनों की तस्वीरे आपके सामने लगती जाएं तो आप कैसे बताएंगे की कौन सी तस्वीर किस की है? एक बाबुजी की शाबाज, और दूसरी? उनके बाप की आप लोगों को गर्मी नहीं लगती है पंखा नहीं चलाया ख़िए मर गय झाद पुए है झाय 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 क्र मकोरन है पुस्ट थाता है बुड़े मिलिगे अरबडी जाड़ा क्या हुआ तुम्हें क्या हुआ जी मुझे जा मुधो कराओ मुधो कराओ मतलब क्या अपका आइने नहीं है तुमारे कमरे में आइने मास्तर जी अभी से कान खीच कर रखो नहीं तुम मुझे में उखाल के ले जामेंगा खेरियाद इसी में है बेटा खोदी मुझ वालो मुझे नहीं तो जाएंगी किसी ते अब खड़े सोच किया रहे हो जी कुछ नहीं सेकंड ट्रैक सुन रहा था इटियट बच्चो ने काम कर दिया ये तो बता मुझा दूँ किस ने किया ये नहीं बताते जल्दी बता वरना एक एक की चमड़ी उधेड कर रख दूँगी हम् हम देखती हूं संचू फड़े ऊजाओ बता किस ने किया जल्दी बता किस ने किया छोड़ दीजी उसे इतना सब अच्चा ऐसी शरारत नहीं कर सकता तो फिर किस ने की ये शरारत मैंने मुझे तो दूदी इंग इन आ इसके साथ तुम क्यों बेशरम हो रही हूँ जाब चली जाओ दफाँ हो जाओ यहां से कोई खाना वाना नहीं मिलेगा भूखी रहोगी तो अकल ठीकाने आ जाईगी ताना काओ जाना खाईगी दूणडरु चाईगी धना ओिए जादाईगी हूँ अंदर आओ यह यहाँ पर किसने रखी? जी हमने रखी तुमने? क्यों? बड़ी बीवीजी ने खा था यह ले जाकर उने देदो और कहो कि मैं बच्चों को छड़ी से नहीं बढ़ाता जाओ जी जाओ जाओ Sanjo इधर आओ इधर आओ बिटे इधर उदर क्या देख रहे हो? हम बला रहे हैं आईए इधर अपने किताब लेकर आईए आगे तर लाओ अरे यह क्या? शुरु के उपने कहा है पर लिया था इसलिए फार दी? हाँ बाकी पड़ोगे या नहीं? नहीं अच्छी बात है जब तुम्हारा दिल करेगा तप पड़ाएंगे अब जाकर बैठ जाओ जाओ बिटा जाकर बैठ जाओ यह क्या? मा रोगे नहीं मास्टर जी आपने ये छड़ी मेरे पास क्यों भेज़ दी? सुना था आपकी है इसलिए है तो मेरी लेकिन मैंने क्लास्रूम में क्यों रख़ाई थी शायद आप नहीं जानते जी मैं जानता हूँ तो इसका मतलब है जी हाँ इसका मतलब है कि बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी मेरी है आपकी नहीं मैं चाहता हूँ आप मेरे कामें दखनाते आप क्या चाहते हैं और क्या नहीं चाहते मुझे नहीं सुना मैंने ये छड़ी इस क्लास में रखवाई थी और ये यहीं रहेगी रभी ठीक कहता है तुम बाहर आजो अजय मुझसे पहरे जो तीचे से वो क्या पढ़ाय करते थे आपको जोगरफी जोगरफी में क्या पढ़ा आपको हाँ जोगरफी में क्या पढ़ा आपको ये कौन खा रहा है संजी बाबा आप क्या खा रहे हैं हमें नहीं देंगे अच्छा दिखा दो दीजी आप क्या खा रहे है तुमने टोस क्यो फेंगा इसका ये नहीं खाएगा कोई कुछ नहीं खाएगा जब तक दीदी खाना निखाएगे आपकी दीदी ने कल से कुछ नहीं खाया मैंने दीदी खाएगी गबराण नहीं बटे अब हम सब एक साथ खाएगे अब दीदी खाएगे दीदी नहीं खाएगी वो नहीं खाएगी तुम्हा भी नहीं खाऊँगा मैं भी आप लोगों के साथ भूगर ताल करदूगा ठीक है आप लोग पर मैं व्याँ मैंने आपकमिन आप आ गये तुम भी क्लास छोड़कर बच्चों की शिकायत करने बच्चों की शिकायत नहीं राई साब आपकी शिकायत करने आया हूँ आप ही के पास मेरा ख्याल है कि इन बच्चों को टीचर की ज़रूरत नहीं आपने मुझे खामखा बुला लिया मतलब मतलब यह के इन बच्चों को पढ़ाय लिखाए की जरूरत नहीं इनको प्यार और हमदर्दी की जरूरत है जो नहाँ आप दे सकते हैं और ना सती देवी प्यार अगर दवा की तरह घोल कर पिलाया जा सकता तो मैं वह भी कर देता हूं लेकिन मुश्किल तो यह है कि प्यार की कोई गोलिया नहीं मिलती जो खिला दू इन बच्चों को उन जोबनों से उठाकर उन्हें यहां ले आया हर तरह की सहूलत है हर तरह का आराम देने की कोशिश की अच्छा इंसान बनाने की कोशिश कर रहा हूं तो क्या सब इसलिए कि मैं उनसे प्यार नहीं करता था आप जी सहुलियत और आराम को प्यार किया दिया रहे साब, वो प्यार नहीं, सिर्फ सहुलियत है, सिर्फ आराम है, जो किसी भी मरीज को किसी भी अस्पिताल से मिल सकता है, आपने इन बच्चों को नर्स के तिमारदारे दी है, मा की मंता नहीं, जरूरत की दबा तो आप इन सजा दी थे उसे खाना नहीं दिया इस वज़े से बच्चों ने भी खाना नहीं खाया भूकेस हो गए क्या आपने एक बार भी कोईशिश की उने मनाने की कई बार की है रवी मैं जानता हूं जो माबाप सजा देते हैं वो लाड़ भी करते हैं लेकिन इन बच्चों की जिद पर बत्तमीजी तुम्हें इसी दिये रखा है अगर इन्हें समझा सको शिखा सको तो ठीक है वरना वरना तुम भी जा सकते हो का वह liftा जानת का विक प्यूण कि जा कहीं? आप जानती हैं मुझे या क्यों बुलाया गया? जी हाँ, हम सब चुडिया घर से आहे हैं, इसलिए आपको बुलाया गया, ताकि जानवरों को महल में रहने के तरीके सिखा दे तुम गुसे में रहा है, इसलिए तुम नहीं, मुझसे आप कहकर बात कीजे, मैं आपकी स्टूडन नहीं मैं जानता हूँ, सुन चुकाओं आप पढ़ना नहीं चाहते, लेकिन मैं यह नहीं, कुछ और ही पुछने आया था आपसे पूछे सुना है, मुझसे पहले भी यहां बहुत से मास्टर आये हैं, लेकिन सब भागे, यह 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 भगा दिये गए अगर आप मेरे लिए भी यही सोचती हैं तो बता दीजिए ताके, ताके मैं खुद ही चला जाओ न मैंने आपको बुलाय था, ना जाने के लिए कहूँगी, यह सवाल आप राय साब से जाके पूछे आप से पूछने इसलिए आया था कि जिन बच्चों के लिए मुझे यह यह बुलाये गया है उनकी जिमेदारी राय साब से जाद आप पर है सिखने सिखाने के तो यह किसी को जरूरत नहीं, जगड़ा खांदान का बच्चों की तालिम करने है मैं तो जा रहा हूँ लेकिन आपके छोटी छोटे भाईवन इतने प्यारे लगे, सोजा जाने से पहले आप से भी कह दूँ अगर राय साब बुरा कर रहे हैं तो आप भी कुछ अच्छे नहीं कर रहे हैं राय साब ने अपनी जिद में अपनी बेटे को खो दिया था अगर आपकी जिद में बच्चों में से किसी को कुछ हो गया तो उसकी जिमेवार आप होंगी राय साब नहीं तो यह मत सोचे कि आप बड़ी हो जाएंगी, आप उनसे कहीं छोड़ी सावी तो होंगी, कहीं ज्यादा पत्थर देले। मैं तो आज रात ही राज सबसे बात करके यहां से चला जाओंगा, लेकिन आएंदा अगर कोई मास्टर यहां आए, तो उसे भगाने की बजाए अपना दोस्त बनाईए, और इतने दिन तक सब रखीजी जब तक यह बच्चे पढ़ लेकर किसी होस्टल में जाने के काबिल नहीं हो जाते, वरना वरना इन बच्चों का क्या होगा आप खुदी सोच लीजी, आएएफ। को अब से लिए हैं है काये है आप न भग चले गए यो जीछी ने कहाई दिता वच तै अजय सबस्क्न देखा वहें क्या कर रहे हो मास्टर जी काना गात्र पकड़ गए तो मारे जाऊई ये तो अजडती मदड़वा। क्या है? गाना गाने मिगालने? वो होँ... वो यतो असली चला पसाद की इसीले मैं आपसे कहता हूँ गाना गाने के इच्छ आओ तो जंगल जागरू जंगल मैं? गाना गाने? वाँ क्या? हाँ? आप भी जादा दिन तिकतो नजर नी आताओ सारी बुरी आपते डाल लखिए कभी गान गाने लगते हो गभी अशने लगते हो अइ अइग संसं इधिर आ इधिर आ बैट बैट अच्छे यह बता कि वाय साम गाने से इतना चटथे लोग आप दी क्या बात करते हैं, मास्तरी वह आपने सुना नी, साफ का काटा रसी से भी डरे संगीत में ऐसा कॉनसा जैव जोड़ाय सब डरते हैं उनकी जिंदगी के लिए तो जैरी बन गया निलेश के लिए कह रहे हो ना क्या वो बहुत अच्छा काते थी अच्छा, जी लाजवाप बोलो मास्तर जी, लाजवाप वो अपने दिवान जी है न, दिवान जी वो तो कहते थे एक बार रेडियो पे भी सुना था उन्होंने हाँ, पर एक बात है मास्तर जी ये गाना बजाना भी सादू सन्यासियों जैसा काम है 24 गंटे उस ही में त्यार लगा रहता था था छोटे बाबों का हाँ, तलके तलके भोर के समय जब वो गाते थे तो सच मानो आप, ऐसा लगता था मंदर की देवी को जगा रहे मुझे तो उनके गाले से धूप की सुगन्दाया करते थी वो बाहर मुलसरी का पेड़ है पगीचे में हाँ कभी उसके नीचे बैटके गाते थे कभी छक्पे गाते थे और घंटों खो जाते थे मितवार आय आय मितवार मितवार बोले मीठे बैट मितवार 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 बोले मीठे बैट सामरे कजरारे ने ओ सामरे कजरारे ने मितवार बोले मीठे बैट क्या असा है आज भी तर से ओ बरसों सावन बरसे प्यासाए आज भी तर से आए अजय अजय तू कब से खड़ाए यहां? बहुत देर से खड़ाए चोटे बाबू देर से खड़ाए चोटे बाबू बाबू जी जागे? कब के? वो तो आपको तस बजे तयार होने को बोला क्यों? वो चोदरी साथ किया जाना है किनी? वो जो उस दिन आये थे लड़की के साथ? मुझे दाश है, मैं वाँ जाकर क्या करूँगा? लो आपके खातिर तो से बाणा जाना हो रहा काय का आना जाना हो रहा? नहीं चोटे बाबू, बड़े मालदार लोग हैं होंगे? कौन सा मुझे दे रहे हैं पर एक बात कहूं चोटे बाबू लड़की हमको बहुत अच्छी लगी थे हम? हम एक काम कर ला जे तु भी उससे शादी कर ले मैं कर और ढूंदा हम मजाक कर तो ने ने चोटे बाबू उजूर साब से कहके आप बात पक्की कर लो ने मजाक ने कर लो आप छोड़ नारायन कौन फसता है शादी के टंटे में यह ले तेरे ने इसलिए कि तुम्हें शेहर जाकर गाना गाना है ची हाँ तुम्हारा गाना गाना चौदरी साब के यहां जाने से ज़्यादा जरूरी है लेकिन बाओ जी नेलू हमारे खानदान में इतना बेतुक और बेमानी जवाब किसी पेटे ने नहीं दिया अपने बाप को तुम मेरे साथ इसलिए नहीं चल सकते कि तुम्हें तुम्हें गाना गाना है जी गाना मतलब म्यूजिक कॉनफरेंस है टिक टेम भिक चुकी है और उसके तुम्हें पैसे मिलेंगे है ना कितने पैसे मिलेंगे इतने पैसे मिलेंगे जिनसे तुम अपने बाप का कफन खरीश सको बाओ जी तुम्हें इसलिए होस्टल बेजा था कि पढ़ लिक्टर का वालों का पेशा इक्तियार करो इस हवेली को कोठा बना दो तुम्हारे ये सास देखकर मैं समझा था कि तुम में रईसों का शौक जाग उठा है मुझे नहीं मालूम था कि तुम गा कर रोजी कमाना चाहते हो जिस जगा एक बाई जी को बिठा कर गाना सुना जाता है उस जगा पहट कर अब तुम का ओगे आप खलत समझ रहे हैं बाव जी कुस्तार शिवनाची हिंदस्तान के बहुत बड़े कभी है अब या रस्तार जी मैं चौदरी साफ के यहां जा रहा हूँ शैद तुम नहीं जानते कि उनकी बेटी से तुमारी शादी की बादचीच चल रही आदे घंटे के अंदर गाड़ी लेकर चौदरी साफ के यहां पहुंच जाओ समझे नारायन जिद्धी तो बढ़कुल बाप की तरह थे ना नगय चौदरी साफ के यहां एक चिठी लिखकर आमको दे दी और सहर चले गए पहली बार देखा मास्तर जी बाप का दिल तूट गया अच्छा नगरा छोटे बापुनी बुजूर साब रोज खाने की मेच परिकल्ले बैटते थे परिकल्ले ही उड़ जाया कमते थे चोटे बापुने एक साल और पड़ाई की साहर में और एक दिन जब वापस आये तो किते रहो बैटी आपकी बहु बापुजी सुझाता है शहर में अचानक एक ऐसी घटना हो गई कि शारी करके ही आना पड़ा परे तो हमने सोचा था कि आपको वहां बुला लेंगे या हम यहां आकर शारी कर लेंगे लेकिन लेकिन क्या दर्ता था कहीं मैंने बहु को ना अपनाया तो यही ना अरे पगले बात की खुशी वही होती है जहां बेटा खुश हो तुम्हारी मा तो नहीं है बेटी जो बहु के स्वागत की रसमें पूरी करती है हाँ अगर हमें मालूम होता तो हम दर्वाजे पर शैनाई जरूर बजवाते हैं लेकिन क्या करें तुम लोगों ने हमें शरीकी नहीं किया जाओ बेटा बहु को उपर लेजाओ जाओ भाओ जी को अभी तक पता नहीं है मेरे पैदा होने के बाद अच पहली बार बाओ जी लेट वहाँ मतलब पहले हुए होंगे मुझे तो नहीं मालू वारना वो तो इतने प्रंक्चिल है कि आओ उन अपने घड़ी को चावी देनी शुरू की और वहां नहीं बचले मेठी का साग बाओ जी को बहुत पसंद रहे कहा है बाओ जी हुजूर साब के तब्यत ठीक ना है तो बोलें आप लोग खाना खाली जी खाना खाने के बाद इवान खाने बुलाया वान खाने मा अगर उनकी तब्यत ठीक नहीं तो अपने कमरे में क्यो नहीं बतादी अब कुछ बोले सुनियों, खहीँ बाबूजी मेरे वज़े से तो नाराज नही है नहीं, वो नाराज होंगे तो तुम्हारी योजस नहीं, मेरी योजस बाबजी आपने लेश, खाना खा लिया? जी हाँ लिए, बाबुने जी हाँ उसने भीखा लिया सुनाा, आपकी तब ठीक नहीं नहीं, i Produaste है, अईसी तो कोई बात नहीं just a feeling of मैसं बाबुझा मैंने ये शादी आपकी रजामंदी लिए बगाएर इस तरह कर लिया इसले आप नहीं बेला तुम्हारी शादी तुम्हारी मर्जी सही होना चाहिए थी सुखो गए जिन अच्छा हुआ हाँ भी सुजाता को मैं काफी अर्से से जानता हूं बाबुजी वो मेरे उस्ताजी की बेटी है उस्ताजी अचानक गुजर गए इसलिए मुझे इतना वक्त नहीं मिला कि मैं आपको ख़ब कर सकूँ अलाकि मैं चाहता यही था कि यह शादी आपके आशिरवाद लेकर करूँ हर आदमे को यह हक है बेटा कि वो अपनी जिन्दगी अपनी तरह बनाए और उसे अपनी ही तरह जिये जैसा कि मैंने किया कभी किसी की उंगली पकड़ कर नहीं चला मैं खुश हूँ मेरा बेटा आज इतना बड़ा हो गया है कि उसे अब मेरी उंगली पकड़ कर चलने की जरूरत नहीं अपना एक घर बनाओ जहां अपनी तरह रह सको जैसे कि मैंने अपना घर बनाया है, जहां मैं अपनी तरह रहता हूँ इसमें दूसरे की मर्जी मैं नहीं चलने लेता हूँ हाँ, बाप और बेटे के दर्मयान कुछ फर्ज होते हैं तो तुम भी निभाते रहोगे, और मैं भी निभाता रहूँगा ये पचास हजार रुपए मैंने तुम्हारे लिए निकाले, इन्हें ले जाओ, और अपनी जिन्दगी शुरू करो, अपनी तरह, जहां मेरा कोई दखल नहीं होगा कमी मैसूस हो, तो अनुमारी कुली है, जितना और चाहे ले जाओ, मुझस से पोचने की दर्वत भी वो ही आखरी मुलाकात थी बाप बेटे की, वो ही आखरी मुलाकात थी बाप बेटे की, उसके बाद दोनों एक दूसरे से कभी नहीं मिले, और ना ये एक दूसरे की ख़वर ली, सत्रा साल गुजर गए मास्तर जी और फिर एक दिन की बात है, जब हुजूर साब सहर से लोटे थे, तो उनकी चिठियों में एक चिठी छोटे बाबु की भी थी, जिन पैरों से आये, उन्हीं पैरों से वापस लोट गए, और फिर जब तीन दिन बाद आये, तो सब बच्चों को साथ लेकर आये, पर क्या बताओ मास्तर जी, कैसी गरीबी की हालत में आये थे बच्चे, पर हुजूर साब ने सब का बहुत ख्याल किया, लेकिन रमादीदी है न, उनका गुस्सा भी खानदानी है, अपने दादाजी से भी जा था, एक दिन रात को सब बच्चों को साथ लेकर घर छोड़ गाना संगीत सब मना है, छोटे बाभू के कमरे पर ताला लगा दिया, कोई अंदर नी जा सकता, लेकिन ये बच्चे भी ऐसी आफ़त है मास्तर जी, कि जितनी सक्ती बरतो, वो ने सुदर है, कितने ही मास्तर आके चले गए, वो पिछली बार एक मास्तर आया थान, वो तो नात की रात मैं लूंगी मही भाग लिया, कपड़ लट्य भी छोड़ गया, अब मैं ही वो कपड़े पै, नान मेरे कपड़े तो तुम्हे मिलने से रहे, अगर मैं गया भी तो अपने कपड़े साथ लेकर जाओंगा, आपकी तो बात ही और है मास्तर जी, क्यों बाई, मेर बिजनिस ब्यापार के लिए अक्सर जाया करते है, सती देवी भी जा रहे है, वो क्यों जा रही है, उनका तो घरी वही है, अपना घरबार समालेंगी, अब मचले साथ, अच्छे, अच्छे दिवान जी, जी, सब जरूरी काघजा तरख दिये, जी हाँ, तो इसकेस ले आईए, रवी, हो सकता है कि मैं शहरबुच से एक अपते में वापस आजाओ, और ये भी हो सकता है कि मुझे दस-पंदा निन लग जाने, सती मेरे साथ जा रही है, उसका अपना घरबार है, बा और कितने दिन या रही है, रवी, तुम समझ सकते हो, कि कितने बड़ी जिम्मेदारी मैं तुम पर छोड़ता जा रहा हूँ, जी हाँ, राय साब, मैं समझ रहा हूँ, आप की सम्त्यान में छोड़कर जा रहे हैं मुझे, उमीद है आप कमाईस ही नहीं होगी, मुझे भी यही उमीद है, कि वापस आकर तुम से जरूर मुलाकात होगी, यह न सुनू के तुम भी भाग गए, और हाँ, अगर किसी चीज की जरूरत हो, तुम इने दिवान जी से कह दिया है, तुम्हें किसी बात की तकलीफ नहीं होगी, जो चाहोगे वो मिल जाएगा, अच्छो मै अच्छलता हूँ, मेरे क्लास कवरता हूँ, निवान जी, समानलाडी में रखवादी, जी अच्छा, फोलो सकते, आज क्लास नहीं है बच्छों की, जी नहीं, आज मैंने बच्छों को छुट्टी देती है, राय साहब के जाते ही, जी नहीं, दीवान जी, ये मैंने कुछ किताबे लिग दी है, मंगवादी है, साथ में कैरमबटकर सेट भी, और कुछ क्रिकेड के सामान, आप क्या कह रहे मास्टर जी, जो मैं कह रहा हूँ, वो मैंने लिखती है, लेकिन राय सहाब आएंगे तो आप उन्हें ये कागज दिखा दीजेगा और कहिएगा ये सामान मैंने मुंगाए था मेरी तो कुछ समझ में नहीं आए रहा, आप क्या कर रहे, कुछ भी तो नहीं कर रहा, देवान जी, आप कल सुबह तक ये सामान मुंगा दीजे मास्तर जी आप, वह रेजगारी काँ है, उन्हें मैं या चुटी देजी, बच गए, बच गए, क्या, अरे मास्तर जी, अगर वो आ जाते है यहां पर तो मा मर गया हो तो, उनसे छुपकर कमरा साफ करना पड़े, छुपकर? किसका कमरा है? चुटे बाबु का, निलेश का? मास्तर जी, वह आगया तो बड़ी मुस्कल हो जाएगी, इन दरो मतलाओ, मैं बंद दूगा बाबु कुछ हो गया तो आप समाजना मुझे पताना को आप समाजना को कर दो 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 झाल झाल तो आप लोग को आए? पहली बार इस घर में साज की आवाज सुनी है आपको डर नहीं लगता रादाजी से? बुटा था है, युस Jen生 पुट्टा नहीं, दादाजी, कितनी बार सिखाया तुम लोगों को? ए, रामे? संजू, गाली कहा से सिखी? जोगी तार से आप लोग क्लास चोड़ काँ ज़े ले गए थे? उन ख्लास में नहीं गया आज? ये लोग पढ़ने नहीं आया है? दादाजी बार गएते हैं, इसलिए हम लोग खेलने चले गए हैं तो हमें बताये क्यों नहीं कि आप खेलने जा रहे हैं? क्या खेलने गएते हैं? गिली डंडा गिली डंडा? घर में? कोई शिशा विशा तूट जाता तो? एक तो चुटपी ये आपकी खिड़की का बुरी बात इली डंडा खेलना हो तो बाहर जाकर खेलना चाहिए बाहर जाने ही कौन देता है? चलिए, हम लेकर चलते हैं आप बाहर लेकर जाएंगे? जरूर लेकर जाएंगे, क्यों नहीं? अगर नहीं चलोंगे तो देखना चलो चलो ना देदी नहीं, तुम लोग जाएंगे तो हम सब साथ में जाएंगे हाँ चलो ना देदी सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले पापा नहीं है धानी सी दीदी दीदी के साथ है सारे सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले सास निकले रोज सवेरा दूर करे अंधियारा सास निकले रोज सवेरा दूर करे अंधियारा रे से रे शमी किर्णों ने दूर किया उजियारा सुरज की रोशन किर्णों पे सारे गाते चले पापा नहीं है धानी सी दीदी दीदी के साथ है सारे ला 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 आप जानती हैं हम क्या गा रहे हैं मैं इता भी नहीं समझूंगी आप इने सरगम सिखा रहे थे आपको तो नहीं सिखा रहा हूँ आपने तो अपने बाबुजी से सिखा होगा हाँ तो कहा तक पहुंचे थे हम पंचम तर कैसे काई ना सा सरग गमपा पमग समप पमरे मांग सा सरग गमपा पमग समप पमरे गसा गा से गुन गुन करता है घूमे क्यारी-क्यारी मा से मीधे बोलो में पा से एक पुजारी गासे गुंगुन करता है घूमें क्यारी क्यारी मासे मीज़े बोलों में पासस एक पुजारी खवरी के जैसे फूलों पे सारे गाते चले पापा नहीं है धानी सिदीदी दीदी के साथ है सारे धा मा धापा गापा धा से धूप सुनहरी है ये नी नशीली लागे सरगम हो गई पूरी अब क्या होगा आगे अरे सरगम हो गई पूरी अब क्या होगा आगे सरगम के साथी सरगम की धुन पर गाते चले सरगम के साथी सरगम की धुन पर गाते चले पापा नहीं है धानी सी दीदी दीदी के साथ है सारे सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले अच्छा खासबथो इसलोर अच्छा ऊक्छचर आया है अगरे चुछे लिए खोड़गा तुमारे लिए ुकर करो हमें छोलगा तुमारे लिए और जो ले जाते विलाए तुँ देखा करती रह बैठ करती पता नहीं कौन आगया पहरो आ रही हो अरे मापी मामी को भूल गया क्या? आ नहीं सेखा इतने दिन आज अपने स्पूल को लेकर आगया मामी यह रमा पैसाब की बहती है जिती रहो बैटी जिती रहो आ वा अंदर आ मैं भी पाई लागो अरे तुम सब अरे रमा आओ अरे भाई ही है क्या हुआ बिटा? मामा जी ममी जी को भाई कहते लड़ी तो दीदी होती भाई तोड़ी होती है वहा बेटी यह हमारी दीदी है हम दोनों की शकल कितनी मिलती जुलती आप इसमें बिलकुल बहन भाई लगते है न ऐसमें बाई लगते है, है अरे वाई रहा है आँ बेटी है बेटी जाए यहाँ यह सितार कौन बजयता है यह अरे काम सुर्भ सुनाई नहीं पढ़ता, सितार क्या बजायेंगे मैं बजाया करता था, जबंहयां पहले रहता है आई रभी, इन बच्चों से खाने का बंदबस तो करू, बिचारे भूखे होंगे? नहीं, खाना तुम खा क्या है? काहां था अब भूख तो लगी है? जाओ बनाओ हाँ ममजी, हम सब खाना खाएंगे हाँ, हम सब मेली के खाएंगे अब खाना बनाना है मैं अभी आती हूँ राय साब कब आ रहा है? तान साथ दिन में लेकिन आपको कैसे मालूम हुआ कि वो बाहर गए है? वो तो इन बच्चों को देखके ही मैं समझ गया था कि राय साब बाहर गए है मैं तो कहता हूँ मामा जी आप लो खाम खाएंगे बच्चों को बदनाम करते हैं लो, मैं कहां बदनाम करता था वो तो तो तुम्हारी मामी उनके खिलाफ रहती थी हैं हर वक्त इतने प्यारे बच्चे हैं के बहुत प्यारे बच्चे हैं कभी परिशान नहीं करते हैं परिशान परिशान देखा मामी जी इसे कहते हैं आग लेने आई थी और चोका संबाल बैठी चोका ही क्यों मेरी तरफ से पूरा घर संबाल ले ले जाओ ले अगाराई कोस्तरी लेन जी जी है तरह का लेड़ी कि देव से इसे तरहा लेकर लेखा़ाई लेशाई का लेशान जी यह हावाराई थाफिए? जी वो, क्या बात है, आप परिशान दरा रहे हैं, मास्टर जी, आप जो कर रहे हैं वो अच्छा नहीं कर रहे हैं, क्या, यही जो हर रोज बच्चों को बाहर ले जाते हैं, तो क्या हुआ, बच्चे हर रोज खाते भी हैं, सोते भी हैं, और पड़ते भी हैं, अगर हर रोज खेलने गुमने चले गए तो इसमें क्या हर्जा अरिश तो आप जानते हैं राइसा वापस आ जाएंगे तो उन्हें क्या जवाब देंगे अच्छा दिवान जी एक बाद बताईगे क्या इससे पहले आपने इन बच्चों को कभी इतना खुछ देखा है नहीं देखाना अग जो अपने मांस्कों के नाग में दम कर दिया करते थे उन्हें दिनों में भगा दिया करते थे अब भी उन्हें देखकर आपको वही लगता है वही मैसस होता आपको मैं बच्चों के लिए नहीं राइसाब के लिए पूछ रहा हूं जीवानची मुझे इस घर में बच्चो हम कैसे लेट होंगे, देखा हम आ भी गए शेम शेम असे जी ने मुह नहीं दोया शेम की बच्ची अभी टे मिनिट बाकी है, हम दो मिनिट में मुह दो कराते है अभी जब रात बहुत हो गई तो नाया और वो चुना करने वाला दोनों लंगडे भूत के घर में खुशकर बैड़क है जब लंगड़ा भूत वापस आया तो उसने देखा, दर्वाज़ा बंद है बाहर से बोला अंबर कौण है यहीं समझ गय कि वो लंगड़ा भूत है बπαहर कौण है मैं लंगड़ा भूत मैं लंगड़ा भूत मैं भूत हूं मैं तुछको खा जाओंगा मैं यम दो तूँ तुझको घाजाओंगा मत्यजी यह डुड़ती है फिर क्यो वासो भूत बोला तेमे नेशानी क्या है तो नाई ने क्या कि अपना उस्तुआ निकाल कर बाहर फैंक दिया और बोला देख मेरा नाखुन देख ले भूत ने सोचा जिसका नाखुन इतना बड़ा है वो खुद कितना बड़ा भूत होगा जब बाहर से कोई जवाब नहीं आया तो नाई ने अपना चुना करने वाला रस्ता बार भैंक दिया और बोला देख मेरा बाल देख ले भूत हैरान हो गया फिर भी जब कोई जवाब नहीं मिला तो नाई ने का भूत तो यहां से भाग जा वरना मैं तुछ पर थुख दूँगा और नाई ने चुने वाले का चुना लिया और खिर्की के बाहर भैंक दिया यम दूत यम दूत बचाओं यम दूत करके भूत करें सर एक और कहानी सुनाना है एक कहानी और सुने कैपल ót diferente Call nos हमग हां बेजी और तांसें नाइ अर्ड़ानी सुनाटे हैं एंको हां सर वो सुनाईं अजिआ यहां आप लोगों को मालूम तो होगा कि तानसेन अकबर के दर्बार के नोरतनों में सेगरतन था अपने जमाने का बहुत बड़ा गाने वाला एक दिन अकबर के दर्बार में एक और गाने वाला आ गया बैजू, बैजू बावरा, उसने कहा मैं तानसेन से मुकाबला करूँगा बस, फिर क्या? सारे दर्बारी जमा हो गए, और एक बाग में दो संगे मरमर के तक्त लगा दिये, एक पे तांसेन बैठ गया और एक पे बैजू अब तांसेन ने गाना शूर किया, तांसेन के गाते गाते जितने परिंदे चरिंदे थे मांके, सब इकठा हो गए और तांसनों ने क्या किया अपनी जेव से सोने की जदीरे नकालीAllिए हरे खरण की गल्ले में पहना दी जैसे गाना खत्म हुआ gefल भी ख़ग गए फिर पिर तांसनों मी गांतहि अभ तुम मुझे यह सारी जदीर बापस बनाग़ बेजु ने गाना शुरू किया जैसे ही बेजु ने गाना शुरू किया जो चरिंदे परिंदे भाग गय थे वो वापस आ गय बेजु ने गाते गाते उनके गले से वो सोने की जंजीरे निकाल ली और तांसन को दे दी अब बेजु की बारी थी पेजिवो प्राइ जूह जा जिस संगे मरमर का थना है। पेजिवो गाता गया। यहा तक बेजिवो Hagg comb उसे फसते देख पर उचला उठे उठेने के आवाज सुनकर वजीवा द्यान टूट गया। बेजिवोभगे लिए काना बंद करती जैसे गाना बंद किया। वेजु ने तांसेन से का कि आप तुम काना गा कर मुझे यहां से निकालो तांसेन गबरा गया बोला अरे यह सब तो सो गए फिर बिर्जु को निकाला तांसेन ने फिर फिर बाकी कानी का सुनाओगा राद बात होगी है आप भी सुजाएगे सुनिये जी आप में कुछ कहा जी हाँ आप मुझे आप कहके क्यूं बुलाते हैं उस दिन गुस्से से कह दिया था इसलिए अचा किया आप कहकर बुलाना बुरी बात थोड़ी है आप मुझे आप मत कहिए बस तो फिर मैं आपको क्या कूं आप मत कहिए ठीक आइंद मैं आपको तुम कहकर बनाओगा अपरी आपको अब नए लिए, बो गो वो अपन्हा वो नए आपको हाथ कैसे है? आपको हाथ क्यों? दीजी ने पालीश भीजाया है मालीश कलो दीजी भी हमाली तरसे थेंगी के दर ताथ अपने भी कमाल का जादू किया मास्तर जी सारे गर्गा नक्षाई बदल दिया अब तो बच्चे पढ़ते भी हैं, खेलते भी हैं, हसते भी हैं किसी को जंगल में जाने के जरूत ही नहीं पढ़ती लेकिन जब राय साब आएंगे तब क्या होगा? तब क्या होगा? पर एक बात है, मास्तर जी हुजूर साब बुरे आदमी नहीं है कलक बहुत है वह फौज छोड़ दी, पौजदारी नहीं छोड़ी निलेश के घर छोड़ने से पहले भी क्यादाय साब ऐसे ही थे? नहीं कलक तो ऐसे ही थे पर तब तो हसी मजाग भी कर लिया करते थे बस वही वही दुख दिल को लगा लिया राज साब हमने तो कोई बीस बरस से हुजूर साब की हसी नहीं सुनी, मास्तर जी नारायन भगवान ने चाहा तो इस बार उन्हें हस्ता भी देखूगे हाँ, मास्तर जी एक बार हमारे हुजूर साब को खुष कर दो उनकी हसी वापस लोटा दो, जो मांगोगे मैं हमारी इतनी हैसित काम, मास्तर जी फिर भी अगर जिंदगी मांगोगे तो तो वो भी मास्तर वेरी गोड अभी आप लोग सफेद वाली गोटिया लेंगे और आप लोग काली वाली लेंगे, ठीक? नए, हम तो लाल वाली कुण लेंगे आप लाल वाली नहीं लेंगे आप काली वाली लेंगे, चलो खेलो चलो अरे, यह क्या? भाईवानी करते हो? हाँ? भाईवानी नहीं करने शावाज, आचाव, तुम लग खेरो में चलता हूँ, घंटे बाद अपने कम्रे में जागे आराम करना, और देखो, गेम में कोई बेमानी नहीं करेगा, संजयो, नहीं करोगे? वेरी गॉड, तो खेलो, शावाज, शावाज, थे जावाज। खखखः गालामी कि श श खखएए खखए ओखएए कि श खखएए खखएए खऑई खख़ए खखएएएज जसे लिखच़ ख़क्सादा खखए़गान है, जसे भुचछड़ कि अबुचछ़ आरहान है। प्रॉछ श्रॉछ श्रॉछ झाल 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 में प्याल झाल रमा झाल रमा? क्या हुआ? कीड़ा कीड़ा? कीड़ा क्या? इधर बैठा हुआ था यहां तो कुछ भी नहीं है अभी था आदे घंटे से परिशान कर रहा था कौन? कीड़ा कीड़ा? सच था काला कीड़ा करेमा तुम पंगली है सच मुष बात पंगली चलो जी कीड़ा जी महराच ऐसा लग रहा है जैसे किसी शेर से बीचा छुड़ा रही थी कीड़ा रहा है कीड़ा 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 माप करना पंडे जी महरा काम खतम कर लो कर लो राय साब का पार है चार पांच रोज में आजामेंगे डिवान जी को चिट्थी आई है उसमें लिखा है 25 को आमेंगे 25 आज रही 15 अभी तो दस रोज बाकी है अजी दस रोज तो इस अपते में गुजर जानेंगे समय जाते कोई भकत लगया है क्या क्या बादा जी तरहएं गलास रत्म हो गई आदे गंटे आए कारेमबोड की किलास होते है Zachearamबोड की किलास होते है जा अचो अपने कमर में जा चलो च्लो कहें मामची जलो कैसे आना हुआ तुमारी एक चिठ्थी आइथचि किसके चिट्ट्री है अमिट के क्या लेकर नौकरी तो बन गई मामा जी दो दिन के अंदर अंदर डूटी जॉइन करने होगी कहां बहुत अच्छी कंपनी है और नौकरी भी बहुत अच्छी है आने से पहले इंटर्व्यू देकर आये था एक मिस्टर दिक्षित है उनी की मदद से पहुंचना कब है अठारा तरह को अठारा मतलब दो दिन बाद जिया इतनी जल्दी कैसे जाओगे और यहां क्या होगा हाँ वो मुश्किल है क्योंके राए साथ यह नहीं है और और बच्चे उनका क्या होगा लेकिन मामा जी यह नोकरी हाथ से चले गई तो भी अच्छा नहीं होगा यहां और कितने दिन काम होगा मेरा बच्चे सारी उमर घर पर थोड़ी बढ़ेंगे उन्हें भी तो स्कूल भेजना होगा देख लो भई मेरा तो ख्याला के राय साब के आने से पहले कोई फैसला नहीं करना गाई अच्छा तो मैं चलता हूँ जरा गनी साब क्या भी जाना है आना किसी रोध घर पर रमा को भी साथ ले आना तेरी मामी पूछ रही थी पूछ भी जाए रहना क्या होगा गावना चिप क्यों हो गया क्यों आपके सामने नहीं गा सकती वो क्यों मैं कोई ऐसा बेसूरा भी तो नहीं हूँ के अच्छे गाने की दाद ना दे सको इसलिए नहीं मैं खुद बहुत बेसूरी हूँ मगर सुनकर पर ऐसा नहीं लगा किस उस्ताद से सिखा है बाबुजी से उस्ताद? बाबुजी देखें आप क्या गा रही थी ये बाबुजी की कॉपी है ये माजी ये बाबुजी का आफरी गीत था जो नहीं मुझे सिखा है उस वक माजी भी नहीं थी उनको गुजरे तीन-चार साल हुचुके थी और बाबुजी भी बहुत बेमार रहते थी बितिना बिताई रहना बिरहा की चाई रहना बितिना बिताई रहना बिरहा की चाई रहना भीगे होई अखियोंने लाख पुझाए रहना भीतिना भिताए रहना दिरहा के जाए रहना भीगे होई अखियोंने लाख पुझाए रहना भीतिना भिताए रहना भीति होई पतियां कोई दहराएं भूले हुए लाख से कोई त बुलाएं भीतिना भीतियां कोई दहराएं भूले हुए लाख से कोई त बुलाएं चांद की बिंदी वाली बिंदी वाली रतियां जागी हुई अखियों में रात नाई रहना बितिना बिताए रहना बिरहा की जाई रहना बिगी हुई अखियों ने लाख बुजाई रहना बितिना बिताए रहना युग आते हैं पर युग जाएं चोटी चोटी यादों के बल नहीं जाएं युग आते हैं और युग जाएं चोटी चोटी यादों के बल नहीं जाएं चोट से काली लागे लागे काली रतियां रूठी होई अखियोंने लाख मनाए रहना बितिना बिताए रहना बिरहा के जाए रहना बितिना बिताए रहना बिरहा के जाए रहना बितिना बिताए रहना बिरहा के जाए रहना बाग तकलीफ हो रही है ड्टर चाचा कुछ पुछे बाभूजी, सत्रे साल होए आपका घर छोड़े या यूंकमा अपना घर बसाया जैसा आपने कहा था अब तक वैसे ही जिया अपनी तरह तक आज जिस मौताजी पर मजबूर हो गया हूं अपने लिए नहीं, अपने छोटे छोटे पाँच पच्छों के लिए उन्हें समाज लीजिए आज आए जी बाबजी इस हो बेटो ऐसे पोस कर देंगा जी कहा गोम रहे थे बारिश नहीं बारिश तो बंद होगे बाबोजी मेरा टिकेट के बैस है कहा जा रहा है इजटी डर लें, बाबोजी ने दिये अभी देना, मुझे दे रहे है अजे, अजू कल रात महर तुमेट कैसी रही इलाज भी तो तुम ठीक से नहीं का बाबोजी आपने दादाजी को चिट्टी लिखिया है हाँ, हाँ, बैटे लिखा है तुजा कर ले जाए क्यों? तुम मेथी का साग बहुत अच्छा बनाती है ना उने भी बहुत पसंद है खुब खिलाते रहना मजब मत करो बाबजी ठीक ठीक बताओ तेरा मजब भी बिलकुल तेरे दादाजी की तरह है तुह ही ठीक रहेगी सच बताओी क्या लिखा आपने ऐसे मंगाए उनसे नहीं, बैटे तेरे भाओजी ऐसा कभी नहीं करेंगे मरते मरते भी वह तुचिछी ठीक यूं लिखी याद है माने एक बार कहा था तो आपने कितना डांटा था उन्हे जा बेटे डॉक्तर चाहते के लिए चाहे लिया मदन वो गुलिये क्या खत्म होगी सास खत्म होगी भाओजी भाओजी तो आज बाओजी को चिट्थे लेते हैं कितनी बार क्या जोगा हूँ कि तुम्हे फॉरण फॉरण दाखिल होना चाहिए चाहिए इसलिए तो आज बाओजी को चिट्थे लेते हैं वरना बच्चों को कहा छोगा हूँ यह देखो दिन में दस बार खून थोगता हूँ बुम्हेंजी पुम्हें ओपजी को कziękले सिएाँ ओपशैरी को पुम्हें उसी दिन हम बाबु जी को हस्पिटल लेके, लेकिन देर बहुत हो चुकी थी, कुछी दिनों में अंच सामने नज़र आने लगा, वो दादा जी को रोज पूछते थे, वाई, उनकी कोई चित्थी, मगर मैं जानती हूँ दादा जी जान बूछ कर नहीं है, अपनी जिद, अ और जब सब कुछ खत्म हो गया, तब हमें लेने आए, अगर बाबु जी ने मुझे, आखर व्यक कसम ने दिलाई होती, तो मैं कभी नहीं आती हूँ रमा, मैं किसी को दोश नहीं दे रहा हूँ, लेकिन सच कहूँ, राई साब को समझने में सब ने भूल की, तुमने भी, और तुमारे बाबु जी ने भी, तुम समझती हो, राई साब ने जान बुछ कर अपनी बेटी की ख़बर ने ली, हालांके सत्रस साल उन्होंने उनकी शिधी चिठि का इंतसार किया, अगर उन्होंने एक बार भी लिखा हूता, तो राई साब उन्हे खुट जाकर लिया आती है आपको क्या मालो, किसने कहब से? खुट राई साब ने तो फिर उन्होंने क्यों ही मना लिया बाबु जी को, कहां जाकर मनाते हैं, कहां लिखते हैं उन्हें, तुम्हारे बाबुजी ने तो कोई ख़पर नहीं थी उन्हें जब चिठी लिखी थी तब, तब क्यों नहीं आए देखो रमा, तुमने खुदी सोचकर उसका फैसला भी कर लिया क्या तुमने कभी राय साब से पूछा, कि वो क्यों नहीं आए मैं क्यों पूछते तो वो क्यों बताते, उनकी जवाब देए अपने बेटे से थी, तुमसे नहीं सुनो, मैं बताता हूँ, जब तुम्हारे बाबुजी की चिठी यहां आई, उस वक्त राय साब यहां नहीं थे, बाहर गए हुए थे करीब महीने बर के बाद वो चिठी उने मिली, और वो चिठी मिलते ही, वो यहां एक मिनिट नहीं रुके, उसी तरह अपने बेटे से मिले चले गए आपको कैसे मालो, फिर वही, क्या तुम्हें याद नहीं, वो दो दिन तक तुम्हारे साथ ही रहे, तुम्हें मनाते रहे यहां आने के लिए, दो दिन तक उन्हीं कपड़ों में उड़ते बैड़ते सोते रहे, उनके बास बदनने के लिए भी कपड़े नहीं थे, उनकी वह हलत भुल गी तुम। उस वक्त कौन सी ऐसी गरस थी। कौन सा ऐसा गरूर था जिसके लिए पांच-पांच-साथ-साथ साल के बच्चों के आगे गड़ गड़ाते रहे। हाथ जोड़ते रहे। नारान। मुझूर साथ। ये कौन लाया है। मास्तर जी। किसलिए। बच्चे खेळा करें। रभी कहा है। वो तो चले गए। मास्तर जी तो सहर चले गए। कह रहे थे। दिवान जी कहा है। बाहर गए हुजूर। बला उने। जी बलाता हूँ। थेरो। ये तस्वीर यहां किसने लगाई। जी बच्चों ने। कहा है बच्चे। स्कूल में। स्कूल में। जहां वो पढ़ा करें हुजूर। ग्लास में। मा क्या कर रहे। पढ़ रहे हुजूर। रोज एक बज़े तक पढ़ा करें न हुजूर साम। पढ़ा कौन रहा है। रहे हुजूर। रहे हुजूर। रहे हुजूर। रहे हुजूर। रहे हुजूर। पढ़ा हुजूर॥ रहे हुज। रहे हुजूर॥ आप पूर। पर्त nuclear आपने बाबाबे जी चीते रहो बेटा चीते रहो वो अजी आगे? नहीं बेटी अब वो अपने घर रहेंगे तुम बैटो पड़ाओ पड़ाओ कले टाओे जी तुम फड़ाओ यार यार रहेंगे पड़ाओ पड़ाओ एर वाओग जादा जी, ये लीजे, मेथी का साथ, मैंने बनाए है, आपको बहुत पसंद है ना, बाबु जी ने कहा था एक बाद, तो मैं नेलू ने बताया था, वो मुझे याद किया करता था, बहुत याद किया करते थे, अक्सर आपकी बातें बताया करते थे, क्या बताया करता था यही, कि मैं बहुत पथर दिल हूँ, मैंने बहुत सुलम किये उस्तर, नहीं दादा जी, वो तो कहा करते थे, मेरे को ओन है एंदर आप जी चुने तर सरुए है तरव्लस बॉल नां तुमक है कि अजहाती हो सबस्टंगी? मीनला लोगते मेंला एक तालंग लब जोट इनव नगोने वाला है मैं लगाम मोनुम मालाया मैं लगाम मालाया मालाय वजय को पर तूग़ ज़दी मून मोनुम मोन огליפ तो नढुट घुप आओ बेटी आओ आज आओन ये कहानिय इने कौन चिखाया करता था रवी जी रामा रवी कुछ कहकर गया था जी कह रहे थे शेहर में अच्छी नौकरी मिलके ही है जाना जरूरी मैं बहुत शुकर गुजार हूं रवी का उसने मेरे बच्चों से मेरा परीचे करा दिया लेकिन एक बात उसकी अच्छी नहीं लगी बिना बताए मेरी गार हादरी में जो चला गया अच्छा नहीं किया उसने नहीं दादा जी नाराज है तो सिर्फ इस बात पर कि आप उनसे मिले बगर क्यों चले गए वरना बहुत खुश है उन्हें हस्ता देखकर बहुत अच्छा लगता है आप हैरान होंगे सुनकर मीत आचकल दादा जी के पास होती है संजू मेरे साथ रहता है अजय और विजय दोनों होस्टल चले गया है उस दिन जब होस्टल के लिए जा रहे थे तो दादा जी का गला भर गया कहने लगे अभी तो जीबर कर रहा भी नहीं इन बच्चों के साथ आपका नाम लेकर बोले वो होता तो कुछ महने और यहां पड़ा दिता लेकिन आपको तो बहुत काम होगा वहां पर संजू से मिलने की फुरसत भी कहा होगी संजू और बाकी सब आपको बहुत याद करते हैं संजू और बाकी सब भी बहुत याद करते हैं पचास बार तु यह पढ़ चुका और पचास बार मैं यह सुन चुका लेकिन यह बागी सब का नअम क्यों नहीं लेता? कौन है? कौन है राहिसाथ और और अजय विजय और नाराएन दिवान जी और इख साल मने लेतां नहीं को क्यों नहीं लेता? क्या पतेव रता स्थ्रियों की तरह शर्मा रहे हुझा अच्छा ये बता, तुने रमा से कुछ कहा था? हाँ, कहा था क्या? यही के तुम्हारी कमी मैसस होगी जेपु साला और कैसे कहता? दिल पर हात रख कर ड्रामा करता? जैसे फिल्मों में करते हैं अच्छा, आते हुवे रमा ने कुछ कहा था तुझे? नहीं, जब आ रहा था तो संजु और बाकी सब भार तक छोड़ने आया थे जाने को तो मेरा जी भी नहीं चाहता दिवान ची लेकिन क्या करूं? नौकरी ऐसी है के छोड़ना भी नहीं चाहता तो आप उनसे मेरी तरफ से माफी मांगने चीगा समझा दीजीगा उने तो मैं चलू अजय जो कुछ मैंने बता वह सब याद रखोगे ना? येस सर रिजय? येस सर मुन्नी आप का बैमो बाप है सर आपकी शादी में आएंगे बैटा पलाओगी ना? आपका उठारे सर हमेज जाना है बैटा काम है फिर कौप आएंगे सर आएंगे सर्जो जल्दी आएंगे आपकी दीदिक आएंगे? वो अपने कमरे में रूर रही है आएंगे रमा रमा आपको भी नहीं आएंगे तदर जी से मिलने आवगा रमा, तुमसे मेलने वी आवगा रमा, मैचलम रमा, मैचलम मेरा ख्याल है तुझे जाके मिलना चाहिए और अगर हो सके तो एक बार रमा से बात भी कर ले मैं चाहिए क्या? देख रमा तुझे चाहते हुए भी खुद राई साब से बात नहीं कर सकती तुग्या समझता आमेट, मैं बात कर सकता हूँ अगर तुम रमा की फीलिंग्स यकीनी तौर पर जानते हो तो फिर कह सकते हो खुद नहीं कह सकता तो मामा जी से तो बात करवा सकता है उस पिचारी रमा के लिए तो और कोई तरीका ही नहीं उसके माबाप तो है ही नहीं, कहीगी किस से तो कम से कम जाके मिल तो सही, हो सकता है राय साब खुदी बात समझ जाए चलो, मुचा करो, शाबाज, बस अब आंकों को हाथ नहीं लगाना, यह लो, चश्मा पहनो शेरू, बच्चों को अंदर ले जाओ, चलो पिटा गर्मी बहुत है, जाओ नमस्ते राय साब अब क्यों आय हो, किस ने बुलाया तुम्हे, बुलाया, बुलाया तो किसी ने नहीं, मिलने चलाया किस से मिलने आय हो, जी, रमा से, बच्चों से, जी, सभी से मिलने चलाया हमसे मिलने तो नहीं आये, हमारी अगर परवा होती तो इस तरह हमारी गहरहादरी में भाग कर क्यों चले जाते आपकी गहरहादरी में जाना पड़ा, लेकिन मुझे आप जानते हैं, फिर आपने जो काम मुझे सौपा था, उसे पूरा करके गया किसने कहा तुम्हारा काम पूरा हो गया है, अभी तो तुमने सिरफ बच्चों को ठीक किया है, और बाकी बाकी? बाकी कौन? हम, हमें कौन सुधारेगा अभी तो हमें ठीक करना बाकी है, बैठो रवी थैंक यू, रवी हमें तो बच्चों नहीं सीधा कर दिया है, मैं बहुत खुश हूँ और तुम्हारा बहुत शुकर गुजार हूँ कि तुमने हमें अपने बच्चों से मिला दिया वरना बाकी उमर भी इसी तरह कुड़ते कुड़ते गुजर जाती और बच्चे सिरव यही जान पाते कि उनका दादा बहुत जालिम है नहीं राय साब, मुठी बंद करने से कहीं खुश्बू कैद होती है आपके अंदर इतना प्यार भरा हुआ था कि कहीं न कहीं से उसकी मैग बच्चों तक पहुँची जाती कैसे हैं संजी और बाकी सब अजबी जो होस्टल से चिठी तो लिखते होंगे चिठी तो उनकी हर अफते लेकिन तुम्हें कैसे मालूम के वो होस्टल चले गए है मैं वो रवाने चिठी लिखी थी मैं कहकर गया था कि आपके आने के बाद मुझे ख़वर कर दे कि मैं अपने काम में कहां तक काम आप रहा हालां कि चिठी आपको लिखनी चाहिए थी मुझे मुझे मुबारक बाद देने के लिए हर्गिस नहीं चिठी तुम्हें लिखनी चाहिए थी क्योंके बड़े खाते पीते खांदानी लोग, मैं उनके पोते से रहमा की शादी की बातचीत कर रहा हूँ, बड़ी सुखी रहेगी अगर उस खर चली गई तूँ फ्रमा जानती है, ने, रभी, मैं अपने अंदर कहीं तूट चुका हूँ, कमजोर हो गया हूँ, पता नहीं क्यों, अपनी चोटी सी बेटी से कहते हुए डर लगता है, कहीं उसने ना कह दी तो मैं, मैं से नहीं सकूँगा, हालां कि कोई वज़य नहीं, कोई कारण नहीं इस डर का, रभी, अपने बेटे की शादी मैं अपनी मर्दी से ना कर सका, लेकिन अपनी इस बेटी की शादी अपनी तरह करने की बड़ी हस्रत है, शायद अपने पुराने पापों को धोना चाहता हूँ, चलो रभी, दिवान खाने में चलें, धुब बहुत तेज हो गई है, संजी और मिता का है, अपने कमरे में होंगे, जाओ उन से मिल लो, तुम्हें मिलकर वो बहुत खुश होंगे, बहुत याद करते हैं तुम्हें, रभी, अपने बेटे की शादी में अपनी मर्दी से ना कर सका। लेकिन अपनी इस बेटी की शादी अपनी तरह करने की बड़ी हश्रत है। शायद अपने पुराने पापों को धोना चाहता हूँ, अब अब जादे, लोग एक सका ने खुराने छिए इन की शादरी की शादी, तुम्हें मास्टर जी याद कर रहे हैं , तिन बार क्यों याद कर रहे हैं ? अरे बहुआ प्यार करते हैं तुमें मास्टर जी तुम याद कर रहे है दीजी तुमको भी तुम मास्टर जी प्यार करते है नहीं दीजी को कहा चीखाई है अभी दुम्हारे मास्टर जी को चीखा रहे हैं अभी दाव हुआ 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 है हाथ थाम कर इधर बिठा लिया रात ने इशारे से उधर बुला लिया खुबर से शाम से मेरा जोस्ताना मुसाफिर हूँ यारो ना घद है ना ठिकाना मुझे चलते जाना है बस चलते जाना क्या हुआ चाहां की तैयारी कर रहा है शहर की मामजी आज दोपैर की गारे से निकल जाओंगा हैसी भी क्या जल्दी अभी तो आया है दो एक रोज और रुक जा नहीं मामजी मैं मुझे कहकर आया था बात क्या है ऐसा उख़ा ख़़ा क्यों लग रहा है जी कुछ नहीं राय साब मिलेते है जी हां रमा मिली थी जी कैसे है रमा अच्छी है कहा जा रही है किचिन रवी कहा है रवी तुमसे मिला नहीं कहा थी तुम अपनी रूम में वही तो वह गया था तुमसे मिलने वह आए थी कब यही कोई घंटा हुआ लेकिन ऐसे कैसे बागार मिले चला गया रमा इदर आओ मेरे पास आओ और करीब आओ अच्छा नहीं लगा तुमारे इस तरह आना और इस तरह चले जाना लगता अब जाईया चूने आये थे तुम ठेरो मैं देखता हूँ चलो सीटी बाज़ी चड़ जाओ अब ख्याल रखना अदेखो चिठी उठी भेजना पंदर जी पंदर जी रभी कहा है रभी चला गया है मैं पूछता हूँ रभी क्या कुछता हूँ कर दोपस्ट पंड़ जी बुज़रुगी इसी में है कि अब हम लोग यहां से चलें कि अब हम ळब हम लोग जी । झाल झाल